आज का जो हमारा टॉपिक है वो साथ आपको पहले से पता ही है आप जानते भी हैं अगर आपको नहीं भी पता है तो 26 जैन्वरी 15 एगेस्ट को आपको पता होता ही है क्योंकि पूरा इंडिया स्वतंत्रता की अजाधी की खुसिया मानाता है तो आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो ध्वज के रूप में होगा हमारा राष्टिय ध्वज या कह सकते हैं इंडियन फ्लैग नेशनल फ्लैग इसी के बारे में बैस टॉपिक पर डिसकस करने इसी के बारे में इस वीडियो में आपको मिलने वाला है So let's start भारत का राष्टिय ध्वज 22 जुलाई 1947 को भारत के समविधान दोरा अपनाया गया था भारती राष्टिय ध्वज को अपने वर्तवान स्वरूप में 22 जुलाई 1947 को आयोजित भारतीय समविधान सभा की बैठक के दोरान अपनाया गया था आपको पता चला जो 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजों से भारत की स्वतनत्यता के कुछ ही दिन पूर्व की गई थी इसे हम 15 अगस्त 1947 और 26 जैनवरी 1950 के बीच भारत के राष्टिय ध्वज के रूप में अपनाया गया था जैसे कि मैंने पहले बताया था आपको हमारे लिए तिरंगा बेतर महत्वण और गौरों का विसय है इस नाम के पीछे की वज़ा इसके इस्तेमाल होने वाले तीन रंग के सरिया सफेद और हरा इसके मौजुदा स्वरूप का विकास भी कई पड़ाओं में हुआ है अभी जो तिरंगा फैराया जाता है उसे 22 जूलाई 1947 आनि की 22 जूलाई 1947 को अपनाया गया था तिरंगे को अंद्रपरदेश के पिंगली वैंकया ने बनाया था अब जानते हैं ये तीन रंग का मतलब क्या है तो भारत का तिरंगा के सरिया सफेद और हरे रंग से मिलकर बना है जिसके बीच में एक निले रंग का असोग चक्र भी बनाया गया है एक्ता अखणता और सक्ती का परतीक होता है तिरंगे के हर रंग का अपना एक महत्व है जहां भारत के तिरंगे का के सरिया रंग का देश की एक्ता और सक्ती को दरसाता है वहीं सफेद रंग देश की सांती और खुसाली को दरसाता है हरा रंग देश की संपनता और परगती को दरसाता है तिरंगे के बीच में बना हुआ निले रंग का असोग चक्र जीवन और उसकी गती सिल्था का परतीक है असोक चक्र में बनी हुई 24 तिलिया धर्म के 24 निमो को दसाती है उमीद है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से तिरंगे के बारे में कुछ इंपोर्टेंट चीजें मालूम हुई पता चला और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें इसे लाइक कर दें और सेर तो करें और कमेंट में करके भी बता हैं ये वीडियो आपको कैसा लगा थैंक्यू थैंक्यू फू वाचिंग